क्या आप चाहते हैं कि आप अपने folder के जो icon style से इसे भी को change करना इस वीडियो में मैं आपको ऐसा trick बताने जा रहा हूं जिससे कि आप जो एक folder icons के style से इसे भी को चेंज कर सकते हैं और अपने हिसाफ से customize कर सकते हो सो हेलो गाइस वेल्कम तू माई यूटूब चैनल इस त्रीक को करने के लिए आपको सबसे पहले पी एंजी फोटो की जरूरत होगी आप जेपीजी फोटो को भी यूज कर सकते हो पर प्ली फोटो ज्यादा बहतर होगा आइकन्स का लूग देने के लिए आपको सबसे पहले पी एंजी फोटो को थोड़ा सा एडिट करना पड़ेगा इनसे भी पी एंजी फोटो को आपको आइकन्स में कंवर्ट करना है आइकन्स में कंवर्ट करने के लिए आप बहुत सारे सॉफ्टोर को भी यूज कर सकते हो प एफसाइट ओपन हो जाने के बाद आपको चूज फाइल नाम का एक उप्शन दिख जाता है इस उप्शन पर आपको ट्रीक करने के बाद आप जिस फाइल को आइकन में कंवर्ट करना चाहते है उसको आप सिलेट करते हो इधर से फिर यह अप्लोड नाम का एक उप्शन इसको टैप करने के बाद आपको डाउनलोड नाम का उप्शन दिख जाता है ऐसे करके आपका जितने भी फाइल से उसे भी को आप आइकन में कंवर्ट करने का बाद इस सभी आइकन को एक फोल्डर पे सेफ करके रखो यह बहुत इंपोर्टेंट है मैं बाद में बताता कि यह कि वależ सोगत आप है इसके बाद आप जिस फोल्ड़ के आइकन को चेंज करना चालता है उस फोल्डर पर चले जाओ फोल्डर पर आने कंबद आपको सिंब्ली राइट क्लिक करने के बाद को आपको आप्शन दीच कृट प्र बाद को आप को और भी आपको अप्शन क चाहता है उसको डिफोल्ट बाद सब्सक्राइब करना के बाद की आप कोईढ़ कोई इन वगईए्ट अँप सेग्धी आपको फिर जाना है और एक Standard default है ahí तो सबस्केन पहले के स्टेज में चला जाएगा इनसा भी फोल्डर के आइकन को मैं अभी चेंज करके दिखा तो मैं वीडियो को जड़ा फास्ट फॉरवड कर देता हूं आप देख सकते हो कि यह कितना ज्यादा सुंदर दिख रहा है और यह नॉर्मल डिफॉल्ट बोरिंग आइकन से बहुत ही ज्यादा इं एक फोल्डर पे स्टेफ करके रखने के लिए यह जो आइकन से यह अगर थोड़ा सा भी मूब होता है तो फिर आपके फोल्डर पे यह आइकन को कट करके सिर्फ इधर बाहर पेस्ट कर दिया फिर आप अगर इस फोल्डर पे जाके देखोंगे तो वह आइकन स्टाइल परेगा तो यह बहुत ज्यादा हो जाएगा आपके लिए आपको सिंपल यह करना है कि यह जो फोल्डर रहे आइकन का फोल्डर यह आपके कंप्यूटर पर ऐसे जगा पर सेफ कर देना है जीदर आप इस फाइल को कभी मूब ना करो अगर थोड़ा सा भी मूब होता है तो फिर आपके यह सारे आइकन उठ जाएंगे तो फिर आपको फिर से बहुत दुबारा करना परेगा और आपके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल भी हो सकता है तो यह बस आज के लिए वीडियो कैसा लगा वह मुझे नीचे कमेंट में जरू बतागे जाना और आगे आप ऐ